बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्स्ट ईयर के आज ट्वेंटी सिक्स लेक्चर में चैप्टर नंबर सिक्स आज हमने कुछ बातें डिस्कस करनी हैं। पिछले लेक्चर्स में हमने जब valence shell electron pair repulsion theory को पढ़ा तो वहाँ एक बात हमें समझ में आई कि जो वाटर का स्ट्रक्चर है, अमोनिया का स्ट्रक्चर है, उसके एंगल करस्पॉन्डिंग मॉलिक्यूल जैसा कि मीथेन है, सी एच सी एल थ्री है, सी सी एल फोर है, या वो मॉलिक्यूल्स जिनके दरमियान सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड चार पाए जाते हैं, ये उनसे डेविएट करता है कि वो मॉलिक्यूल्स, फॉर एग्जांपल अगर हम मीथेन को डिस्कस करें तो मीथेन के अंदर कार्बन की जो वैलेंसी है ये चार सेटिस्फाइड है मीथेन के मॉलिक्यूल में, और जो एंगल है वो 109.5। बिल्कुल इसी जैसा अगर एक मॉलिक्यूल एन एच थ्री लिया तो एन एच थ्री में एक लोन पेयर होने की वजह से वेस्पर ने ये तो बता दिया कि जो एंगल है वो 109.5 से कदरे कम है, 109.5 से कदरे कम है, वो ड्रॉप हो जाता है 107.5। वाटर के स्ट्रक्चर को देखा जाए तो वाटर के स्ट्रक्चर में एंगल की डेविएशन भी है, दो लोन पेयर होने की वजह से जो ये मज़ीद एंगल है ये one zero approximately one zero one zero four point five degree पे ये ड्रॉप कर जाता है। लेकिन अब अगर वाटर का स्ट्रक्चर देखें तो ये लीनियर होना चाहिए था, लोन पेयर ने कैसे जगह ऑक्यूपाई की वेस्पर हमें नहीं बता पाई। अमोनिया के मॉलिक्यूल में ये लोन पेयर रिपल्शन तो करता है, लेकिन लोन पेयर ये कैसे एक मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर को डिफाइन करेगा, क्योंकि वो तो लोन पेयर है, वो स्ट्रक्चर को कैसे डिफाइन कर सकता है, वो तो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन का पेयर है। स्ट्रक्चर को वो चीज़ डिफाइन करती है जिसके पास एंगल हो, जिसके पास प्रोबेबिलिटी हो, जिसके पास किसी मॉलिक्यूल के अंदर कोई सिमेट्रिकल एलिमेंट हो या जिसका कोई वजूद हो। अब ये तो सिर्फ इलेक्ट्रॉन का जोड़ा है जो लोन पेयर के तौर पर काम करता है, ये किस तरह बिहेव करेगा ये हमें वेस्पर ने नहीं बताया। अब इन सारी कन्फ्यूजन्स को ख़त्म करने के लिए जो लास्ट लेक्चर्स में हमने कभी पढ़ी थी कि इक्विवेलेंट वैलेंसी कार्बन की चार वैलेंसी, मैंने कभी ये बातें लास्ट लेक्चर में बताई थी कि कार्बन के पास दो तरह की स्टेट हम पढ़ते हैं, एक ग्राउंड स्टेट और एक एक्साइटेड स्टेट। ग्राउंड स्टेट में कार्बन की वैलेंसी दो, एक्साइटेड में कार्बन की वैलेंसी चार। तो फिलहाल आगे ये सारी बातें डिस्कस होनी है। तो वेस्पर थ्योरी ने ना ग्राउंड स्टेट को डिफाइन किया, ना एक्साइटेड स्टेट को डिफाइन किया, ना ये बताया कि एनर्जी ऑफ एक्साइटेशन कहाँ से आती है, नथिंग, कुछ भी नहीं बताया।
इन तमाम कन्फ्यूजन का जो इलाज था वो हमें मिला हाइब्रिडाइजेशन के आइडिया से। अब हाइब्रिडाइजेशन का आइडिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है chemistry के अंदर। इसमें हम पढ़ेंगे कि हाइब्रिडाइजेशन होती क्या है। बहुत ही आसान। सी एच फोर की एग्जांपल जो अभी मैंने करवाई, कार्बन की electronic configuration one S two, two S two, two P two, छः इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए। पहला शेल मुकम्मल है, ये बॉन्डिंग में हिस्सा नहीं लेगा। हाँ, दूसरे शेल में दो आगे हिस्से हैं, टू एस टू भी है, टू पी टू, दो इलेक्ट्रॉन इसमें थे और दो इलेक्ट्रॉन ये आ गए। हमें एक्साइटेड स्टेट ये बताती है कि यहाँ से टू एस टू और टू पी टू का क्वांटम नंबर एक जैसा है। क्वांटम नंबर मतलब ये दोनों एक शेल से ताल्लुक़ रखते हैं दूसरे से। इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र किया जा सकता है। और एक ऑर्बिटल के अंदर याद रखना है, ऑर्बिटल क्या होते हैं, हमने कभी पढ़ा था कि एस पी डी एफ के मजीद आगे, एस को छोड़ के पी डी और एफ के मजीद आगे हिस्से हम करते हैं, P X P Y P Z, D X Y D Y Z D Z X D X square Y square और डी जी स्क्वायर। इसी तरह एफ के भी हिस्से किए जाते हैं। सब शेल के मजीद आगे जो पार्ट्स हैं या जो मजीद हिस्से हैं उनको हम ऑर्बिटल्स कहते हैं। एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन। सब शेल में इलेक्ट्रॉन की तादाद मालूम करने के लिए two into two L plus one formula, लेकिन ऑर्बिटल के अंदर हमेशा दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन चला गया। अब कार्बन की वैलेंसी कितनी नज़र आ रही है, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो उतनी उसकी वैलेंसी होती है। कार्बन की चार वैलेंसी, लेकिन क्वेश्चन ये है कि पी एक्स की शक्ल डिफरेंट है, ये एक्स एक्सिस के अलोंग है, ओरिएंटेशन डिफरेंट है, इसकी ओरिएंटेशन डिफरेंट है, इसकी ओरिएंटेशन डिफरेंट है, और एस की तो एनर्जी भी पी से कम है। सबसे स्टेबल एस है, फिर पी है, फिर डी है, फिर एफ है। सबसे ज़्यादा स्टेबल एस है, सबसे कम एनर्जी भी किसकी है, एस की, उससे ज़्यादा पी की, उससे ज़्यादा डी की, उससे ज़्यादा एफ की। अब यहाँ तो एनर्जी का भी बड़ा डिफरेंस है। इक्विवेलेंसी का मतलब कि चारों वैलेंसीज अनपेड इलेक्ट्रॉन एक जैसे होने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। हमें कहते हैं कि सी एच फोर में एक हाइड्रोजन इधर आ गया, एक इधर आ गया, एक इधर आ गया, एक इधर आ गया, कैसे भाई कैसे आ गया? एनर्जी का तो बहुत डिफरेंस है। एस की एनर्जी कम है पी एक्स से, पी वाई से, पी जी से, तो इक्विवेलेंट कैसे हो गई? इक्विवेलेंट का मतलब कि इनकी वैलेंसी एक जैसी कैसे हो गई, किस तरह चारों हाइड्रोजन इनके साथ मिल सकते हैं जबकि एनर्जी का डिफरेंस तो बहुत ज़्यादा है। ये सारे हाइड्रोजन जो चार हमने लिए ये तो एक जैसे हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वन एस वन, तो ये भाई ये कैसे पी एस के साथ मिल सकते हैं, कैसे ये पी के साथ, P X P Y P Z के साथ, हालांकि इनकी तो ओरिएंटेशंस डिफरेंट हैं, इनकी एनर्जीज डिफरेंट हैं। तो यहाँ पे इक्विवेलेंसी हमें नज़र नहीं आती, यहाँ पे हमें हेट्रोवैलेंसी नज़र आती है कि इसके, इसमें जो इलेक्ट्रॉन है उसका बिहेवियर और तरह का होगा, इसका और तरह का, इस तरह, इसका और तरह का, इस तरह और, इसका और तरह का। लेकिन कार्बन की जो वैलेंसी है वो टेट्रा वैलेंसी इक्वल है। हाइड्रोजन जहाँ आ जाए, यहाँ आ जाए, यहाँ आ जाए, यहाँ आ जाए, ये चांसेस इक्वल हैं। ये हमें वेस्पर ने नहीं बताया कि इसकी इक्विवेलेंसी कैसे आती है। टेट्रावेलेंट तो है लेकिन इक्विवेलेंट ये कैसे है ये हमें नहीं बताया उसने।
इसका कॉन्सेप्ट आया एटॉमिक ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन में। एटॉमिक ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन का पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन जल्दी जल्दी बता दूं, फिर इसके बाद हम इसकी डिटेल की तरफ आते हैं। Atomic orbital hybridization is basically defined as atomic orbitals of slightly different energies. वो एटॉमिक ऑर्बिटल्स जिनकी एनर्जी का डिफरेंस बिल्कुल थोड़ा थोड़ा हो। आपने ये समझना है कि आपके पास टू एस टू है और टू पी टू है। टू पी टू के भी आगे मैंने बताया कि तीन हिस्से P X, P Y, P Z, और ये एस की स्फेरिकली सिमेट्रिकल शक्ल एक ही होती है। वो ऑर्बिटल्स जिनकी एनर्जी का डिफरेंस बहुत थोड़ा है। हाँ, अगर मैं कहूँ कि एक टू एस है, एक थ्री पी है, इनकी एनर्जी का गैप बहुत ज़्यादा है, ये दूसरे शेल से ताल्लुक़ रखते हैं, ये तीसरे से। तो यहाँ पे वो ये बताना चाहता है the orbitals of slightly different energies. Slightly different energies का मतलब जहन में रखना है कि जो orbitals basically hybridization is the mixing of orbitals, आगे सीखते हैं सारी बातें। जो मिक्स होने हैं ऑर्बिटल्स उनकी एनर्जी का डिफरेंस बहुत थोड़ा होना चाहिए। एनर्जी का डिफरेंस थोड़ा होने से मुराद वो एक ही शेल से ताल्लुक़ रखने चाहिए, वैलेंस शेल से ही ताल्लुक़ रखने चाहिए। ऐसा नहीं होगा कि थ्री एस फोर पी से मिल जाए, फोर पी सिक्स डी से मिल जाए, नेवर। जो वैलेंस ऑर्बिटल्स हैं वो आपस में होते हैं मिक्सअप, इसी को कहते हैं atomic orbital hybridization. Atomic orbitals of the slightly different energies intermix and give a new set of orbitals. ये भी आपने डेफिनेशन पढ़नी है, जब आप सीख लें तो इसको रिवाइंड करके दोबारा डेफिनेशन को देख लें या इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें। Give a set of new orbitals with the same energy, definite geometry which are quite different from parent orbitals. कि एस अगर स्फेरिकली सिमेट्रिकल है, स्फेरिकली सिमेट्रिकल एस है, इसकी अपनी एनर्जी वैल्यू है, ये पी एक्स है जिसकी अपनी ओरिएंटेशन है, ये पी वाई है जिसकी अपनी ओरिएंटेशन, ये पी जी है इसकी अपनी ओरिएंटेशन। ये इक्विवेलेंट नहीं हो सकते, तमाम में एक एक इलेक्ट्रॉन है मैंने मान लिया, लेकिन ये इक्विवेलेंट नहीं है। इक्विवेलेंसी हासिल करने के लिए क्या किया जाता है, वो एटम इन तमाम ऑर्बिटल्स को, वैलेंस ऑर्बिटल्स को मिक्स कर लेता है। अपने एस को भी, ये कार्बन अपने एस को भी मिक्स करेगी, ये जो टू एस टू का एक इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हुआ, एस को मिक्स करेगी, पी एक्स को मिक्स करेगी, पी वाई को मिक्स करेगी, पी जी को मिक्स करेगी, कार्बन तमाम को मिक्स कर लेगी। यही अमल कहलाता है हाइब्रिडाइजेशन। आगे हम डिटेल देखते हैं, फिलहाल आपको स्लाइटली समझा रहा हूँ। जो नया सेट बनता है उसकी एनर्जी पेरेंट से बिल्कुल डिफरेंट है। यही एटॉमिक ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है excitation of electron and unpairing of electron. अभी मैंने आपको बताया कि कार्बन ग्राउंड स्टेट में उसके पास दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, एक्साइटेड स्टेट में एक इलेक्ट्रॉन टू एस से टू पी जी में चला जाता है। It is called excitation. Excitation के लिए एनर्जी कहाँ से आती है वो भी बताता हूँ।
Formation about the energy, information about the energy and excitation. हम कहते हैं कि ये एनर्जी कहाँ से आई? इलेक्ट्रॉन टू एस के पास एनर्जी कम है, टू पी जी के पास एनर्जी ज़्यादा है, तो एनर्जी कहाँ से आई? ये एनर्जी आती है जब कार्बन हाइड्रोजन के लिए बॉन्ड, हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाने की कोशिश करता है। According to the energetics of bond formation, when the atoms come close to the each other and they are going to make a bond, energy is released. ये कभी हम एनर्जेटिक्स ऑफ बॉन्ड फॉर्मेशन बिल्कुल शुरू में पढ़ चुके हैं। जब बॉन्ड बनाने के लिए हाइड्रोजन आता है तो सबसे पहले एनर्जी क्या होती है? रिलीज होती है। जब एनर्जी रिलीज होती है वही एनर्जी इंट्रैप करवाता है ये इलेक्ट्रॉन जो टू एस टू में दो इलेक्ट्रॉन उस एनर्जी को इंट्रैप करते हैं, पकड़ते हैं और इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रैवल कर जाता है टू पी जी में। हमने कभी पढ़ा कि जब इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ जाएगी तो वो हमेशा कोशिश करेगा कि अपने लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल में चला जाए, ठीक है। हायर एनर्जी लेवल का मतलब यहाँ पे ऑर्बिट नहीं है, यहाँ पे स्लाइटली डिफरेंट एनर्जी है कि टू एस की एनर्जी थोड़ी सी कम है, टू पी जी की एनर्जी थोड़ी सी ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन थोड़ी सी एनर्जी लेके टू एस से टू पी जी में चला जाता है। और इसके बाद इलेक्ट्रॉन पहले थे दो अनपेयर्ड, लेकिन जब एक्साइटेशन हुई तो इलेक्ट्रॉन हो गए चार अनपेयर्ड, तो वैलेंसी कितनी हो गई? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जितने हो उतनी उनकी वैलेंसी होती है। Energy of excitation comes from the hybridization, फिर इनको मिक्स भी करवाना है। जब ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ मूव कर गया, फिर इसने S, P X, P Y और पी जी कार्बन इन तमाम को मिक्स करवाता है। मिक्स करवाने की वजह है इन तमाम की एनर्जीज डिफरेंट है, जब वो इनको मिक्स करवा लेगा तो इनकी एनर्जी सेम हो जाएंगी। चार ऑर्बिटल मिक्स होंगे, चार ही नए बन जाएंगे। हमने एग्जाम्पल के साथ समझना है इसे। कुछ पॉइंट पहले डिस्कस कर लें। Hybridization result into the set of orbitals of the new shape and orientation of the valence orbitals. Valence orbitals, valence orbitals basically वो ऑर्बिटल्स हैं जो कि बैरूनी शेल से ताल्लुक़ रखते हैं, सबसे बाहर वाले शेल से ताल्लुक़ रखने वाले, जो कि बॉन्डिंग में हिस्सा लेते हैं। इनको हम कभी डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, वैलेंस शेल क्या है, वैलेंस सब शेल्स क्या है, वैलेंस ऑर्बिटल्स क्या है। इनकी कुछ एग्जाम्पल्स हैं। और hybridization, hybridization is a mixing, ये मिक्सिंग है किन की? ऑर्बिटल्स की। कौन से ऑर्बिटल्स? जिनकी एनर्जी का स्लाइट डिफरेंट हो। और स्लाइट एनर्जी डिफरेंस कब आता है? जब शेल तो एक ही हो, सब शेल की एनर्जी का गैप, यानी एस की एनर्जी कम है पी से, पी की एनर्जी, एस की एनर्जी कम है पी से, पी की एनर्जी कम है डी से, डी की एनर्जी कम है एफ से, तो ये एनर्जी का डिफरेंस बहुत ही मामूली है। एनी हो, ये एनर्जी का डिफरेंस लाई करता है। हाइब्रिडाइजेशन कंप्लीटली फिल ऑर्बिटल भी करते हैं, एम्प्टी भी कर सकते हैं और हाफ फिल्ड ऑर्बिटल्स भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे हम इनकी डिटेल पढ़ते हैं। हाइब्रिडाइजेशन टाइप्स बुक रेलिवेंट, बाकी तो बहुत सारी टाइप हैं। एस पी थ्री है, D to S P three है, D three S P three है, डी एस पी थ्री है, इनर ऑर्बिटल और आउटर ऑर्बिटल। क्लास में होते तो ये बातें डिस्कस कर लेते, तो टाइम की शॉर्टेज की वजह से हम जो बुक रेलिवेंट चीज़ें हैं उनको ही डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले S P three hybridization. S P three hybridization basically बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट है। द मिक्सिंग ऑफ, देखें, the mixing of one of S, S का एक और पी के तीन मिक्स हो जाते हैं। एग्जाम्पल में आपको सारी बातें समझाता हूँ। One of S and three of P orbitals, three of P का मतलब P X, P Y, P Z आपस में मिक्स हो जाते हैं। मिक्स होने के बाद, मिक्स होने से पहले वो कैसे थे? S spherically symmetrical, P X along X axis, P Y along Y axis, P Z along Z axis. तमाम की ओरिएंटेशन डिफरेंट, तमाम की एनर्जी डिफरेंट। मिक्स होने से पहले इनकी अपनी वैल्यूज़ हैं, लेकिन जब ये मिक्स हो जाते हैं तो एक नए सेट में कन्वर्ट हो जाते हैं जिनको कहते हैं एस पी थ्री ऑर्बिटल्स, और ये ऑर्बिटल्स जितने मिक्स होते हैं उतने ही बनते हैं। ये बात आपने जहन में रखनी है। The number of the orbitals that are formed must be equal to the number of the orbitals that are going to mix. Example में देखते हैं, सबसे पहले देखें सी एच फोर। अभी मैंने लास्ट टाइम, अ, जो पाँच मिनट पहले इसका स्ट्रक्चर लिख के दिया, C H four carbon centre में होता है और चार हाइड्रोजन उसके इर्द गिर्द हैं। अब क्वेश्चन ये है कि हाइब्रिडाइजेशन होनी किसकी है। एग्जाम्पल से देखें, सी एच फोर जो सेंट्रल एटम है हमेशा हाइब्रिडाइजेशन उसकी होनी है। रिमेंबर, सेंट्रल एटम आपने ढूंढना है, जो एटम सेंट्रल एटम है उसकी हमेशा हाइब्रिडाइजेशन होनी। कार्बन है सेंटर में, कार्बन की वैलेंसी हमने पढ़ी, ये देखें कार्बन अगर देखें तो अपनी ग्राउंड स्टेट में होता है one S two, two S two, two P two. Excited state कौन सी होती है कि जब कार्बन ने अपना बॉन्ड बनाना है हाइड्रोजन के साथ, जैसे ही हाइड्रोजन के एटम, ये छः छः का मतलब कार्बन का एटॉमिक नंबर है, छः एटम नहीं है, जैसे ही हाइड्रोजन कार्बन के पास आता है बॉन्ड बनाने के लिए, according to the energetics of bond formation energy is released, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन टू एस से टू पी जी में चला गया, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए तीन। गौर से देखें मिक्सिंग किसकी होनी है, मैंने बताया मिक्सिंग होनी है वैलेंस ऑर्बिटल्स की, वैलेंस ऑर्बिटल्स जिन्होंने बॉन्डिंग में हिस्सा लेना है। एक एस का P X, P Y, P Z, इसकी एनर्जी अपनी, इसकी अपनी, इसकी अपनी, इसकी अपनी, तो ये तमाम आपस में क्या हो जाते हैं, मिक्सअप हो जाते हैं। ये देखें शक्ल में, one of S, one of S मतलब एस का एक, पी के तीन, ऑर्बिटल्स आपस में होते हैं मिक्स और चार नए ऑर्बिटल्स बनाते हैं। यहाँ पे एक बात याद रखनी है, जो नए ऑर्बिटल्स बनते हैं वो हमेशा एक जैसी शक्ल रखने वाले होते हैं, जिसमें एक लूप बड़ा और एक लूप छोटा। ये बातें आपने जहन में रखनी है। ऑर्बिटल्स हाइब्रिडाइजेशन से पहले किसी भी शक्ल का हो सकता है, सफेरिकली सिमेट्रिकल हो सकता है, प्रिंसिपल हो सकता है, डिफ्यूज्ड हो सकता है, डम्बल हो सकता है, फंडामेंटल हो सकता है, लेकिन जब वो हाइब्रिडाइजेशन के अमल में से गुजर जाए, हाइब्रिडाइजेशन का मतलब इंटरमिक्सिंग ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स, जब वो हाइब्रिडाइजेशन के अमल में से गुजर जाए, जितने एटॉमिक ऑर्बिटल्स आपस में मिक्स होते हैं उतने ही बनते हैं। ये देखें, ये two S mix with two P X mix with two P Y mix with two P Z, ये सारे आपस में खिचड़ी पका लेते हैं, आपस में मिक्स हो जाते हैं। और ये अमल होता कब है, जब बॉन्ड बनाना है, जब किसी दूसरे एलिमेंट के एटम के साथ बॉन्ड बनाना है तो हाइब्रिडाइजेशन तब ही होनी है, एक्साइटेशन तब ही होनी है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तब ही होने हैं, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर तब ही होने हैं। अगर बॉन्ड नहीं तो ये कुछ भी नहीं। और ये करता कौन है, सेंट्रल एटम, जिसके साथ एटम बॉन्ड बनाते हैं ये उस एटम की कहानी है।
कार्बन के साथ बॉन्ड बनाया चार हाइड्रोजन ने, तो ये कार्बन की कहानी है। अगर मैं इसी तरह C H C L three ले लूँ, ये C H C L three, C H C L three ले लिया। सेंट्रल एटम ढूंढो कौन सा है, कार्बन। कार्बन क्या करेगा, हाइब्रिडाइजेशन करेगा। सेंट्रल एटम, बाकी बहुत सारी एग्जाम्पल देखनी है, B E C L two है सेंट्रल एटम। फिर हाइब्रिडाइजेशन भी डिफरेंट तरह की आएगी, S P three, S P two, S P. Central atom कौन सा है, बेरिलियम। हाइब्रिडाइजेशन किसकी होगी, बेरिलियम की। वाटर में देखो ओ एच एच, दरमियान में कौन है, ऑक्सीजन। हाइब्रिडाइजेशन किसकी होगी, ऑक्सीजन की। Hydrogen sulphide H two S, सिर्फ एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ये सल्फर है, एक इधर हाइड्रोजन, तो हाइब्रिडाइजेशन किसकी होगी, इसकी। What is hybridization? The mixing of atomic orbitals और वैलेंस ऑर्बिटल्स। तो कार्बन ने क्या किया, एक अपना एस का P X P Y P Z mix किए, चार नए ऑर्बिटल्स बनाएगा। उन ऑर्बिटल्स की शक्ल एक जैसी होगी, एक लूप बड़ा एक लूप छोटा। लूप क्या होते हैं, ये दोनों लूप्स एक जैसे, जिसमें एक लूप बड़ा एक लूप छोटा। इनको सेंटर से अरेंज करना है आपने। अगर आप इनका सेट बनाए ना तो इनको सेंटर से, दरमियान में कार्बन रहता है हाइब्रिडाइजेशन में, एक लूप ऐसे अरेंज होता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन में, एक ये, एक ये, एक ये। जितने ओवरलैप होते हैं, जितने मिक्स होते हैं, नए बनने वाले भी उतने ही हैं। इनके छोटे लूप्स को ना थोड़ा सा आप इग्नोर कर दिया कर दिया करें। सिर्फ आपने क्या करना है कि सेंट्रल से बड़े लूप को लेके आपने ड्रॉ कर देना है। हाँ, अगर ज़रूरी हो छोटे लूप ड्रॉ करना तो इसका छोटा लूप इधर बना दें, इस बड़े का छोटा लूप इधर बना दें, इसका लूप छोटा इधर बना लें, इसका छोटा लूप इधर बना लें। तो एनी how छोटे लूप्स को हम यूजुअली इग्नोर कर देते हैं। तो जितने ऑर्बिटल्स मिक्स होते हैं उतने ही नए ऑर्बिटल्स बनते हैं, जिनकी एनर्जी एक जैसी है, जिनकी शेप एक जैसी है, जिनके अंदर इलेक्ट्रॉन की टेंडेंसी एक जैसी है, बॉन्ड बनाने की सलाहियत एक जैसी है। अब यहाँ ना कोई एस है, ना पी एक्स है, ना पी वाई है, ना पी जी है, ये सब ने मिक्स होके एक नई शक्ल इख्तियार कर ली। It is S P three orbital. S ख़त्म हो गया, पी एक्स ख़त्म हो गया, पी वाई ख़त्म हो गया, पी जी ख़त्म हो गया। इन चारों ने आपस में मिक्स होकर एक ऐसी शक्ल इख्तियार कर ली जिसकी एनर्जी सेम है, जिसकी बॉन्ड बनाने की सलाहियत एक जैसी है, जिसके पास एंगल्स एक जैसे हैं, और ये सेट बन गया। अब हाइड्रोजन जो आया उसको कोई कन्फ्यूजन नहीं है, तमाम के पास एक एक इलेक्ट्रॉन, एस के पास, पी एक्स के पास, पी वाई के पास, पी जी के पास। पहले इनकी एनर्जी डिफरेंट, जब ये ऑर्बिटल्स हाइब्रिडाइज्ड हो गए, अब तमाम की एनर्जी एक जैसी, तमाम की शक्लें एक जैसी, तमाम की ओरिएंटेशन एक जैसी, तो जिधर जौन सा मर्जी एटम आके लग जाए। तो वैलेंसी कैसी होगी, इक्विवेलेंट, वैलेंसी एक जैसी हो गई। अब वैलेंसी में कोई डिफरेंस नहीं है, शक्लें एक जैसी हैं। एस ख़त्म हो गया, पी एक्स ख़त्म, पी वाई ख़त्म, पी जी ख़त्म, एक नया नया ऑर्बिटल का सेट आया जिसकी अपनी शक्ल है, अपनी एनर्जी है। और एक और बात, हाइब्रिडाइजेशन से पहले इनकी एनर्जी वैल्यू ज़्यादा होती हैं, लेकिन जब खिचड़ी पक जाती है इनकी एनर्जी कम हो जाती है। एक्स एस पी एक्स के साथ, पी वाई के साथ, पी जी के साथ जब मिक्स होता है तो अपनी एनर्जी को क्या कर देता है, इवॉल्व कर देता है, एनर्जी रिलीज हो जाती है। जब एनर्जी रिलीज होते, हो जाती है तो जो हाइब्रिडाइज्ड एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं उनकी एनर्जी कम हो जाती है, और जिसकी एनर्जी जितनी कम हो बॉन्ड बनने के चांसेस उतने ज़्यादा। तो इनके पास बॉन्ड बनाने की सलाहियत कम, P X P Y P Z along with S, लेकिन जब ये हाइब्रिडाइज हो जाए इनकी एनर्जी कम हो जाएगी। कम क्यों होगी? ये आपस में मिक्स हो रहे हैं। जब बॉन्डिंग मिक्स होने का मतलब ये आपस में रिएक्शन कर रहे हैं, और अगर ये आपस में मिक्स हो रहे हैं तो एनर्जी को तो रिलीज़ करवाना ही पड़ेगा। एनर्जी हमने कभी energetics of bond formation, energy क्यों रिलीज़ होती है, कैसे एनर्जी रिलीज़ होती है, ये सारी बातें हम डिस्कस कर चुके हैं। इस एग्जाम्पल में मीथेन का स्ट्रक्चर अगर आप देखें, कार्बन दरमियान में, मैंने अभी पीछे आपको बताया एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड तीन मिक्स होते हैं, तीन ही बन जाते हैं। हर एक ऑर्बिटल का नाम क्या है, S P three hybridised, S P three hybridised, S P three hybridised, S P three hybridised. दोबारा जल्दी जल्दी बना के दिखाता हूँ। ये देखें, ये कार्बन था, ये भी उसका कैसा है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड। अब ना ये एस है ना पी है, बल्कि ये एस पी थ्री हैं, दोगले हैं। हाइब्रिडाइज होने का मतलब होता है दोगला हो जाना। अब इसमें ना एस का करेक्टर भी है, पी का करेक्टर भी है। पहले एस और पी अलग अलग चीज़ें थी, एस अलग था, पी अलग थे। ये देखें, एस सारे अलग हैं, पी अलग हैं, लेकिन जब हाइब्रिडाइजेशन होगी, अब एस और पी, अब एस और पी का करेक्टर ख़त्म, अब ये कंबाइंड हो गए। अब एस कितने परसेंट है, thirty three percent, sorry twenty five percent. P का कितने परसेंट करेक्टर है, सेवेंटी फाइव परसेंट। तो ये एक ऐसा सेट है जिसकी एनर्जी बड़ी कांस्टेंट है, ना अब इसमें एस अलग है ना पी अलग है। तो ये सारे किसके स्ट्रक्चर हैं, S P three hybridised atomic orbital. ये हैं किसके, कार्बन के। अब हाइड्रोजन मिलना है इसने, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, one S one. One S one होता कैसा है, एस ऑर्बिटल कैसा होता है, स्फेरिकली सिमेट्रिकल, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पहले इसके पास था, हमने अभी बताया, तमाम के पास एक एक इलेक्ट्रॉन, एक हाइड्रोजन इधर आया, एक हाइड्रोजन का स्फेरिकली सिमेट्रिकल ऑर्बिटल इधर आया, एक इधर आया, एक इधर आया, तो तमाम ने अपने अपने इलेक्ट्रॉन शेयर किए। तो ये देखें, ये स्ट्रक्चर बन गया सी एच फोर का, मीथेन का। इसको लिखेंगे कैसे, S S P three. S S P three क्यों लिख रहा हूँ, S of hydrogen and S P three of carbon, S of hydrogen and S P three of carbon, S of hydrogen S P three of carbon, S of hydrogen S P three of carbon. तो इस बॉन्डिंग को क्या कहते हैं, S S P three, S S P three, S S P three, S S P three. यहाँ पे हेड ऑन ओवरलैपिंग है, देखें तो यहाँ पे मैं सिग्मा भी शो करवा सकता हूँ। ये सारे बॉन्ड कैसे हैं, ये सारे बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड्स हैं।
इनमें कोई भी पाई बॉन्ड नहीं है। और एक और बहुत अहम बात, जब हाइब्रिडाइजेशन हो जाए तो जो एटम्स बॉन्ड बनाते हैं वो सिग्मा बॉन्ड होते हैं। हाइब्रिडाइजेशन के बाद जितने भी बॉन्ड बनेंगे वो कौन से होंगे? सिग्मा बॉन्ड होंगे। इनसे नेक्स्ट इनकी दो और एग्जाम्पल हैं, दो तीन एग्जाम्पल इंशाअल्लाह उसे नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं। अल्लाह हाफिज़।